नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. आज एक छोटा सा ट्रिक्स के बारे में आप लोगों को बोलेंगे। जैसे कि बहुत सारा लोग कंप्लेन किया है, जैसे कि सर जब हम लोग कोई ऑडियो को इंपोर्ट कर रहे हैं तो उस टाइम में साउंड बहुत ज़ोर लग रहा है, नहीं तो हम जब कोई रिकॉर्ड कर रहे हैं उस टाइम में साउंड बहुत ही ज़ोर से बज रहा है, मगर आफ्टर Recording जब हम लोग सुन रहे हैं उस टाइम में साउंड उतना ज़्यादा जोर, उसका प्रेशर उतना ज़्यादा नहीं है, मतलब कम हो जा रहा है। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है। जैसे कि जब भी आप लोग जानते हो, जब भी कोई हम लोग ऑडियो को इंपोर्ट करें, ठीक है, उसका एक प्रीव्यू मिलता है। जैसे अगर हम कोई एक ऑडियो ट्रैक ले लेते हैं, उसके बाद अगर कोई साउंड को इंपोर्ट करते हैं, जैसे कि कोई भी एक साउंड इंपोर्ट करते हैं, प्रीव्यू हो रहा है तो, तो प्रीव्यू का बटन इधर होता है, ये हम लोग बढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो ये नॉर्मली एक बाय डिफ़ॉल्ट रहता है, जो जगह पर रहता है उस वो पर्टिकुलरली ज़ीरो डी बी पर रहता है। देखिए ये प्रीव्यू मिलने के लिए क्या करना पड़ता है, नॉर्मली प्रीव्यू मिलने के लिए स्टूडियो के अंदर जो ऑडियो कनेक्शन है, ऑडियो कनेक्शन के अंदर जो कंट्रोल रूम है, कंट्रोल रूम में मॉनिटर वन होना चाहिए, मॉनिटर वन नहीं है कि मॉनिटर होना चाहिए। आप कोई भी नेम लिख सकते हो, इधर मॉनिटर का जगह पर आप लोग कोई भी नेम लिख सकते हो, मगर एक ऐसा चैनल होना चाहिए जो चैनल का आउटपुट लेफ्ट राइट आउटपुट का साथ जुड़ा हो, होना चाहिए, नहीं तो ये प्रीव्यू नहीं मिलेगा। जैसे कि अगर हम लोग इसको डिलीट कर देंगे, जैसे इसको राइट क्लिक करके अगर हम लोग रिमूव कर देते हैं, तो हम जब प्रीव्यू को प्रीव्यू करेंगे, जैसे कि कोई ऑडियो को अगर लेने के लिए सिलेक्ट करेंगे, नहीं बजेगा, मतलब साउंड इधर आ रहा है मगर साउंड नहीं बज रहा है, ठीक है, ऑडियो सिग्नल आ रहा है मगर साउंड कानों में नहीं आ रहा है। तो इसीलिए क्या करते हैं हम लोग नॉर्मली ऑडियो कनेक्शन में जाके एक ऐड चैनल में मॉनिटर को हम लोग चार मॉनिटर ऐड कर सकते हैं। तो मॉनिटर का जगह पर आप लोग कोई भी प्रीव्यू लिख सकते हो, रेफरेंस लिख सकते हो, कोई भी कुछ भी लिख सकते हो। हम मॉनिटर वन बाय डिफॉल्ट जो है उसको ही ले रहा है और ये स्टूडियो वन टू ही कर रहा है। उसके बाद इसका कनेक्शन जो मेन आउटपुट है उसी का साथ ये जुड़ा होना चाहिए, मतलब आउटपुट वन आउटपुट टू ऐसा ही होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद अगर हम लोग जाए पर्टिकुलरली मॉनिटर को कोई भी कोई भी साउंड को इंपोर्ट करने के लिए, बज रहा है, ठीक है, बज रहा है। तो अभी मुश्किल का बात यही है, जब उस जगह पर जब हम लोग प्रीव्यू कर रहे हैं उसका साउंड बहुत ज़ोर से बज रहा है, मगर जब भी हम लोग कोई साउंड की इंपोर्ट कर रहे हैं तब वो कम हो जा रहा है। तो ये किधर से होता है, देखिए इधर एक लिसन बटन है, मतलब हम थोड़ा सा इंडिकेट करना चाहते हैं, जैसे कि ये वाला जो बटन है, ये वाला जो बटन, ठीक है, ये वाला ज़ीरो ज़ीरो में है। किसी भी कारण से अगर ये बटन ज़्यादा हो जाएगा, जैसे कि प्लस एटीन हो गया, बहुत सारा लोगों का ऐसा हुआ है, तो हम लोग जब प्रीव्यू करेंगे इसका साउंड बहुत ज़ोर से आएगा।
बहुत जोर से आ रहा है। जब हम लोग इसको ओपन कर रहे हैं, इसको रिज्यूम कर रहे हैं, तो ये हम जब जब सोलो करके चला रहे हैं तो साउंड कम हो जाएगा, हो गया। तो कारण यही है, जैसे कि ये वाला जो बटन है इसको थोड़ा सा हम लोगों को ज़ीरो डीबी करना चाहिए, जैसे कि सेम टाइप का मैचिंग होना चाहिए। जब हम लोग कोई प्रोजेक्ट में कोई फाइल को इंपोर्ट करते हैं उस टाइम में लिसन इतना जोर से नहीं होना चाहिए, लिसन ज़ीरो ज़ीरो में ही होना चाहिए। किसी भी कारण से अगर बढ़ जाएगा तो आप लोग थोड़ा इसको ठीक कर लेना। नेक्स्ट पॉइंट जो है, एक की कमेंट के बारे में भी हमको बोला गया है, जैसे कि की कमेंट कैसे करते हैं। नॉर्मली की कमेंट जो cubase का है, Nuendo का है, आ, तो आप लोगों को की कमेंट मिलेगा। इधर से आप लोग देख सकते हो, एडिट के अंदर जाके हम लोग की कमेंट में क्लिक कर सकते हैं, तो इतना सारा की कमेंट हम लोगों को मिलेगा। जैसे कि देखिए इधर इधर दिया हुआ है, एंटर मारने से क्या होगा, आ, उसके बाद स्टॉप क्या होगा, स्टार्ट क्या होगा, उसके बाद देखिए इतना सारा की कमेंट इसका साथ जुड़ा हुआ है। मार्कर करने के लिए, जूम करने के लिए, जैसे कि हम लोग जूम इन जूम आउट करते हैं जी और एच से, तो देखिए एच का मतलब है जूम इन और जी का मतलब है जूम आउट। तो ये सब इधर से ही आप लोगों को मिल जाएगा, डायरेक्टली आप लोग देख सकते हो इसको। किसी भी की कमेंट को चेंज करने के लिए, नहीं तो नया कोई की कमेंट ऐड करने के लिए आप लोगों को पहले इसको सिलेक्ट करना पड़ेगा। मतलब जो की कमेंट हम लोग ऐड करना चाहते हैं, ऐड कमेंट, इसको मान लीजिए हम इसको go to punch out position add comment, तो ऐड कमेंट का अंदर जब हम लोग जाएंगे तो नॉर्मली हम लोग इसको क्लिक करेंगे, क्लिक करके इधर हम लोगों को देना पड़ेगा क्या कमेंट हम लोग ऐड करना चाहते हैं। जैसे कि अगर हम फाइव देंगे तो ऑलरेडी बोल रहे हैं नेम नाम lock five, sorry name pad five already used the key command, already एक यूज हो रहा है, ठीक है। तो ऐसा की कमेंट आप लोगों को देना पड़ेगा जो दूसरा में यूज नहीं हो रहा है, एक ही कमेंट आप लोगों को देना पड़ेगा। और अगर आ, नहीं चाहो तो इसको डिलीट भी कर सकते हो, मतलब इसको सिलेक्ट करके डिलीट। देखिए ऑलरेडी कुछ की कमेंट दिया हुआ नहीं है, जब भी हम लोग कोई की कमेंट डालेंगे तो इधर एक की कमेंट का ऑप्शन आ जाएगा। मेन पॉइंट ये नहीं है, मेन पॉइंट तो हम लोग जानते हैं, ठीक है, की कमेंट इधर से हम लोग करते हैं। आ, और, और एक इम्पॉर्टेंट बात जो है, जैसे कि हिस्ट्री, हिस्ट्री मतलब ये जैसे कि हम लोग इसको आ, अगर कंट्रोल जेड करेंगे, जैसे कंट्रोल जेड कर दिया, ठीक है, वो थोड़ा सा शिफ्ट हो गया, फिर कंट्रोल जेड करेंगे, फिर कंट्रोल जेड करेंगे, चला गया, फिर कंट्रोल जेड करेंगे, ट्रैक चला गया, और शिफ्ट कंट्रोल जेड में रीडो, ठीक है। तो ऊपर से आप लोग देख सकते हो ये जो ये जो बटन है, जिसका पास, जिसको पर्टिकुलर जिसका cubase में नहीं आ रहा है, इसको राइट क्लिक करो, इधर से ये वाला ऑप्शन जो है हिस्ट्री का जो ऑप्शन है, हिस्ट्री ऑप्शन अगर इनेबल कर दोगे तो वो आ जाएगा। हम दिखा दे रहे हैं प्रोजेक्ट हिस्ट्री ये वाला, ठीक है, इसको इनेबल चेक चेक कर देना है। अभी देखिए शिफ्ट कंट्रोल जेड करके तो हो गया, मगर जब भी हम लोग कोई, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये आप लोगों को काम में लगेगा, कंपेयर करने के लिए काम में लगेगा। मान लीजिए हमें कोई ऑडियो चैनल में आ, कुछ एक प्लगइन लेते हैं, ठीक है, प्रोस, ये कोई, कोई भी प्लगइन ले सकते हो, ठीक है। तो हम इसको थ्रेशोल्ड पॉइंट को ऐसा कर रहे हैं, इसको रेशियो को ऐसा कर रहा है, इसको अटैक को ऐसा कर रहा है, इसको रिलीज को ऐसा कर रहा है, इसको गेन को थोड़ा सा बढ़ा रहा है, इसको थोड़ा सा ऐसा ऐसा बढ़ा रहा है, मतलब चार पांच चेंज किया है। तो अगर हम लोग कंट्रोल जेड करें तो क्या होगा, कंट्रोल जेड में ऑटोमेटिकली ट्रैक ही चला जाएगा, ठीक है। ये एक इम्पॉर्टेंट जो टिप्स है आप लोगों को हम देना चाहते हैं। तो ये टिप्स क्या है, पहले हम लोग चला जाता है की कमेंट के अंदर, ठीक है। अभी कमेंट के अंदर जाते हैं, इसमें इसके अंदर ऑल है, असाइंड है, कमेंट है और अनअसाइंड है। तो कमेंट के अंदर जाते हैं तो हम लोग देखेंगे शिफ्ट इसका आ, एक मिनट, ट्रांसपोर्ट पैनल साइलेंस हो गया, वी नामलॉक हो गया। अभी ट्रांसपोर्ट पैनल के अंदर हम हम लोग अगर जाएंगे, नहीं तो एक काम करते हैं, इसको हम लोग सिलेक्ट करते हैं अनडू, ठीक है। अगर एंटर मारोगे तो देखो undo mix console setup alt Z, ठीक है, और इसका साथ साथ undo mix console setup alt Z अगर हम लोग करेंगे तो क्या होगा, ये बहुत ही सारा मतलब बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। जैसे कि अगर हम इसको थ्रेशोल्ड को इतना किया है, अभी हम लोग ऑल्ट जेड अगर करेंगे तो देखिए ये चेंज हो रहा है, बाहर का नहीं चेंज हो रहा है, मतलब जो प्लगइन हम लोग लिए हैं वो प्लगइन के अंदर चेंज हो रहा है। फिर ऑल्ट शिफ्ट जेड अगर करेंगे तो रीडू होगा, ऑल्ट जेड अनडू होगा, ऑल्ट शिफ्ट जेड रीडू होगा। ये काम करने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जैसे कि जो पॉइंट में हम लोग रख रहे हैं, हाँ, तो उतना ज़्यादा मेजरमेंट करना करने का कोई ज़रूरत ही नहीं है। जैसे कि इसको हम लोग ऐसा कर दिया तो ये माइनस नाइन पॉइंट फोर फाइव, तो आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, अगर बैक पोजीशन में अगर जाना चाहते हो तो इसको डबल क्लिक करके माइनस नाइन पॉइंट फोर फाइव लिखना पड़ेगा। तो बैक पोजीशन में आप लोग जा सकते हो ऑल्ट जेड करके, मतलब ये बैक था हमारा। फिर हम लोग किए हैं ऑल्ट शिफ्ट जेड, मतलब इसमें किया है। कोई भी, जैसे कि इसको थोड़ा सा चेंज करो, उसको थोड़ा सा चेंज करो, ऐसा चेंज करो, ऐसा चेंज करो, इसको चेंज करो, तो इस सभी का ऐसा होगा। ऑल्ट शिफ्ट जेड अगर करोगे तो चेंज हो जाएगा। Alt Z alt Z alt Z undo कर रहा है, सब चेंज हो रहा है एक एक करके। ऑल्ट शिफ्ट जेड करोगे सब रीडू हो रहा है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही, कोई भी दूसरा भी ले सकते हो, मतलब प्लगइन हम लोग इसको आ, कोई भी एक, जैसे कि एल टू मोनो इसको ले रहा है, ठीक है। हम लोग इसको ऐसा किया है, ऐसा कर रहे हैं, तो ऑल्ट ऑल्ट जेड अगर करेंगे तो देखिए ऑटोमेटिकली वह सभी में काम कर रहा है। तो इसका मेन क्या है, इसका अगर हम लोग जाएंगे की कमेंट में, इसका मेन है undo mix console setup.
तो जितना सारा इफेक्ट प्लगइन हम लोग यूज़ करेंगे कोई भी ट्रैक में, सभी का Undo Redo हम लोग कर सकते हैं। नॉर्मली कंट्रोल जेड और शिफ्ट कंट्रोल जेड अगर करेंगे तो वो है ग्लोबल, और ये है इसका अंदर, ट्रैक का अंदर कोई भी इफेक्ट प्लगइन होगा अगर हम लोग लगाएंगे उसका Undo Redo, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और ये जो आप लोगों को बोला है, ये वाला जो लिसन का जो बटन है ये ज़ीरो कर दीजिएगा, क्योंकि जैसे कि हम इसको क्लिक वैल्यू वॉल्यूम को प्लस सिक्स डी बी किया है, नॉर्मल ऐसा नहीं रहता है, ज़ीरो रहता है, ठीक है। ये भी थोड़ा बढ़ गया था, इसीलिए जब हम लोग कोई इंपोर्ट कर रहा था उस टाइम में थोड़ा ज़्यादा प्रेशर में बज रहा था, मगर जब भी हम लोग कोई जब प्रोजेक्ट से प्ले हो रहा था तो उस टाइम में कम हो जाता था। तो ये तो ये प्रॉब्लम आप लोग मिडी बजाने का बाद भी हो सक, मिडी बजाने का बाद थोड़ा एक बार देखो, जो टोन आप लोगों को मिडी में मिल रहा है आफ्टर Recording वही टोन आप लोगों को प्ले में मिलेगा, मतलब प्ले जब करोगे सेम टाइप का टोन ही मिलेगा। मगर इसके अंदर एक एक होता है नॉर्मली जो हम लोगों का हाथ का प्रेशर है, जैसे कि दैट इज कॉल्ड वेलोसिटी। जब हम लोग बजाते हैं तब कोई कोई उंगली में कोई कोई उंगली में थोड़ा सा प्रेशर ज़्यादा होता है, तो इसका इसका हिसाब से वेलोसिटी एडजस्ट करके वो होता है। मगर बेसिक सेंस में हम बोल रहे हैं तो वो है जो आप लोग बजाओगे वही आप लोगों को सुनाई देगा। थैंक यू दोस्तों, thank you for watching this video. जो हमारा चैनल में नया है please subscribe my channel, share the video link, और भी बहुत सारा कुछ ट्यूटोरियल देंगे। आ, और अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल, एक लाइक कर देना। Thank you.